फ्रेंड्स, अगर आप टाटा प्ले डीटीएच को यूज़ करते हो, ऐसे में इसमें बैलेंस कैसे चेक करोगे, आपका कितना बैलेंस शेष बचा हुआ है, नेक्स्ट रिचार्ज डेट कब है, यानी कि ड्यू डेट कब तक का है, और आपका मंथली जो प्लान चल रहा है वो कितने का चल रहा है, ये सब कुछ आप कैसे चेक करोगे यही जानेंगे इस वीडियो में। तो पहले इसके लिए एक मिस कॉल नंबर हुआ करता था, जिस नंबर पे मिस कॉल करने से एक एसएमएस के थ्रू आपके पास में वो सारा डिटेल्स आ जाता था, बट अभी वो मिस कॉल नंबर बंद हो चुका है। तो ऐसे में टाटा प्ले में कैसे आप बैलेंस, ड्यू डेट और अपना मंथली रिचार्ज कितना ये चेक करोगे आपकी व्हाट्सअप नंबर से। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूले, क्योंकि मेरे इस चैनल पर ऑलवेज आपको TV and DTH related videos का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस, चलिए चेक करते हैं व्हाट्सअप में जाके।
सो फ्रेंड, आइए तो जानते हैं कैसे करेंगे आप टाटा प्ले का बैलेंस इंक्वायरी, प्लान कौन सा चल रहा है, ड्यू डेट कब तक है और कितना आपका शेष बैलेंस बचा हुआ है टाटा प्ले सब्सक्राइबर आईडी पे, ये सब कैसे चेक करोगे आपका व्हाट्सअप से। तो यहाँ से आप व्हाट्सअप एप्लीकेशन का सबसे पहले ओपन कर लेना है। व्हाट्सअप एप्लीकेशन का ओपन करके एक चीज़ आपको यहाँ से मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको व्हाट्सअप नंबर नोट डाउन कर लेना है, कौन सा नंबर पर आपको ये टाटा प्ले का व्हाट्सअप है। तो यहाँ से मैंने टाटा प्ले जो यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और व्यू कंटेक्ट पे जाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आप देख लो, सबसे पहले टाटा प्ले का व्हाट्सअप नंबर क्या है, eight zero six seven zero two eight triple five. ये एक नंबर है टाटा प्ले का व्हाट्सअप नंबर है। एक और नंबर है one eight double zero two zero eight double six double three. ये दोनों ही नंबर पे बड़ी आसानी से आप टाटा प्ले का व्हाट्सअप यूज़ कर सकते हो। बशर्ते एक चीज़ आपको याद रहे, आप जिस नंबर पे व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो वो नंबर आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर हो टाटा प्ले का, यानी कि आपने वही नंबर आपने टाटा प्ले में रजिस्ट्रेशन के लिए दिया हुआ है जब आपने टाटा प्ले कनेक्शन लिया था, और इसी नंबर पे आप व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो, तो बड़ी इजीली आप उस नंबर से टाटा प्ले का बैलेंस, ड्यू डेट सब चेक कर सकते हो, और साथ में ये भी कर सकते हो आपका कोई चैनल ऐड या ड्रॉप भी कर सकते हो बड़ी इजीली। तो यहाँ से ये दोनों नंबर आपको पता चल गया। तो चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ से चैटिंग स्टार्ट करना है तो आपको हाई लिख के सेंड कर देना है, ठीक है। हाई लिख के यहाँ से सेंड करना है, ठीक है। एक बार हाई सेंड करोगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस निकल आएंगे, ठीक है। यहाँ से जैसे कि आपका देखिए reply one for packs and channels आएगा, reply two for balance and account profiles आएगा, टेक्निकल असिस्टेंट के लिए चाहिए, डीलर कस्टमर सपोर्ट चाहिए, रिलोकेशन सर्विस के लिए जानना चाहते हो तो सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा आपका। तो फिलहाल हमने बैलेंस इंक्वायरी करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, नंबर टू पे है reply balance and account profile, तो हम यहाँ से टू टाइप करेंगे और यहाँ से एक बार सेंड कर देंगे। यहाँ से एक बार सेंड करने के बाद यहाँ से देखिए और ऑप्शंस आ जाएंगे आपके सामने, to know your balance, reply balance, ठीक है, टू रिज्यूम सस्पेंडेड अकाउंट, तो इसके लिए आपको रिज्यूम लिखना है। तो हमने क्या करना है, हमने बैलेंस चेक करना है, तो हम यहाँ से बैलेंस टाइप करेंगे, ठीक है।
यहाँ से हमने बैलेंस टाइप कर दिया और यहाँ पे सेंड कर दिया, ठीक है। यहाँ से सेंड करते ही नीचे और ऑप्शंस आएंगे जहाँ से आपको चेक करना है। तो यहाँ से देखिए, क्योंकि मैं मल्टीपल सब्सक्राइबर आईडी के साथ मेरा मोबाइल नंबर रजिस्टर है, जिसका चलते ये आया, वरना आपका डायरेक्ट अगर एक ही आईडी पे है तो तुरंत आपका आईडी का डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ से आ रहा है please provide the subscriber RMN और सब्सक्राइबर आईडी, ठीक है। तो मैं तो यहाँ से मैं आरएमएन नंबर प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। यहाँ से आरएमएन नंबर प्रोवाइड कर देता हूँ। तो यहाँ से मैं आरएमएन नंबर प्रोवाइड करता हूँ। मैंने आरएमएन नंबर यहाँ पे टाइप कर लिया और एक बार सेंड कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। एक बार सेंड करने के बाद यहाँ से देखिए मेरा दो आईडी है इस नंबर पे, दोनों आईडी के बारे में पूछ रहे हैं कौन सा आईडी का बैलेंस जानना है। तो पहला जो आईडी है उसका बैलेंस जानना है तो मैं वन से रिप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। वन पे रिप्लाई करता हूँ तो यहाँ से मेरा उस आईडी का डिटेल्स आपका सामने आ चुका है। देखिए सब्सक्राइबर आईडी नंबर ये है, करंट बैलेंस कितना है 200 है। आपका नेक्स्ट रिचार्ज ड्यू डेट कब का है, एट अक्टूबर है, मंथली चार्जेस 342 है। तो ऐसे करके वो अपना बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, आपका ड्यू डेट चेक कर सकते हो, मंथली रिचार्ज क्या चल रहा है ये चेक कर सकते हो टाटा प्ले का व्हाट्सअप से। और आपका अगर सब्सक्राइबर आईडी, आपका अगर मोबाइल नंबर एक ही सब्सक्राइबर आईडी के साथ रजिस्टर है देन आपका बड़ी इजीली ये आ जाएगा। अगर मल्टीपल सब्सक्राइबर आईडी के साथ रजिस्टर है देन इस टाइप से आपको करना है। तो आप समझ गए कि मैंने मल्टीपल सब्सक्राइबर आईडी वाला एक नंबर से ये चेक करके आपको दिखाया कि आपका बैलेंस इंक्वायरी आप कैसे करोगे, ड्यू डेट कब कैसे पता करोगे व्हाट्सअप से। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर से एक और नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।